एक बार शारदा माँ को माँ काली की बहुत ही अनोखी अनुभूति हुई। यह उस समय की बात है जब श्री रामकृष्ण परमहंस अपने शरीर को छोड़ने की तैयारी कर रहे थे। अपनी असीम अनुकंपा में श्री रामकृष्ण परमहंस ने कई लोगों के बुरे कर्मों को अपने ऊपर ले लिया था और इसी वजह से उन्हें गले के कैंसर का रोग हो गया था। अगर आप इस संदर्भ में और भी जानना चाहते हैं तो हमारा English video why did Shri Ramakrishna get cancer जरूर देखें। तो जब श्री रामकृष्ण परमहंस का शरीर पीड़ाग्रस्त था और उनके शिष्यों के बुरे कर्मों को काट रहा था, उन्हीं दिनों में शारदा माँ को एक अद्भुत अनुभूति हुई। एक दिन शारदा माँ अपने कमरे में बैठी हुई थीं। रामकृष्ण परमहंस जी के बिगड़ते हुए स्वास्थ्य पर उनका मन टिका हुआ था। तभी उन्होंने देखा कि एक सांवले रंग की महिला जिसके लंबे काले बाल थे उनके कमरे में आई और उनके पास बैठ गईं। शारदा माँ महिला को तुरंत पहचान गईं। उन्होंने कहा, अरे काली माँ, आप आई हो? माँ ने उत्तर दिया, हाँ बेटी, मैं आई हूँ दक्षिणेश्वर से। उनके कहने का मतलब था कि वह दक्षिणेश्वर काली मंदिर से आई थी, जहाँ पर श्री रामकृष्ण परमहंस ने अपना ज्यादातर जीवन उनकी आराधना में व्यतीत किया था। माँ काली ने कुछ देर बैठकर शारदा माँ से बातचीत की। बातचीत के दौरान शारदा माँ की दृष्टि काली माँ की गर्दन की ओर गई तो वह चौंक गईं। उन्होंने माँ से पूछा, काली माँ, आपकी गर्दन एक तरफ झुकी हुई क्यों है? माँ ने उत्तर दिया, क्योंकि मेरे गले में घाव है बेटी। शारदा माँ ने सोचा, आपके गले में घाव है, परंतु ऐसा ही घाव श्री रामकृष्ण परमहंस के गले में भी है। माँ ने उत्तर दिया, हाँ बेटी, ऐसा ही है। शारदा माँ तुरंत समझ गईं कि माँ काली और श्री रामकृष्ण परमहंस एक ही हैं। इस सत्य को उजागर करने के लिए ही माँ काली उनके कमरे में आई थीं।